जय हिंद साथियों। तो आईटीबीपी में हेड कांस्टेबल एंड कांस्टेबल के पदों पर टेलीकम्युनिकेशन विभाग में रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आज के इस वीडियो में इस भर्ती के संपूर्ण जानकारी के बारे में बात करेंगे। एलिजिबिलिटी क्या है, एज लिमिट क्या है, फिजिकल क्या है, उसके बाद इसमें पीएसटी क्या है, सिलेबस क्या है, तो सारा कुछ डिटेल से बात करेंगे। आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको हमारे चैनल पर मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले इस वैकेंसी के बारे में बात करें तो यहाँ पर ITBP head constable constable telecommunication के लिए भर्ती निकाली गई है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो भर्ती निकाली जाती है ये direct ministry of home affairs के अंतर्गत अर्थात आईटीबीपी संस्था द्वारा ही कंडक्ट कराया जाता है। अब यहाँ पर देखिए टेलीकम्युनिकेशन, सबसे पहले इसके जॉब प्रोफाइल के बारे में बात करेंगे। तो टेलीकम्युनिकेशन का मतलब होता है दूरसंचार। एक तरीके से हम कहें तो रेडियो ऑपरेटर की ही वैकेंसी ये है। तो आप लोग समझ गए होंगे जिस तरीके से बीएसएफ में आरओ आरएम का वैकेंसी हो रहा है, तो इसी तरीके से आईटीबीपी में भी रेडियो ऑपरेटर के लिए यहाँ पर भर्ती निकाली गई है, क्योंकि जनरल फौज में रेडियो का ही काम होता है, जो दूरसंचार का एक साधन है वो रेडियो ही होता है। तो इसी तरीके से आप एक एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए कि रेडियो ऑपरेटर की ही भर्ती है। तो यहाँ पर टेलीकम्युनिकेशन के लिए अलग अलग पोस्ट है। सबसे पहला है हेड कांस्टेबल, उसके बाद है कांस्टेबल। अब देखिए इसमें दोनों कैंडिडेट एलिजिबल होंगे, मेल एंड फीमेल। यहाँ पर मैंने अलग अलग वैकेंसी नहीं बताया है, किंतु वैकेंसी रिजर्व है फीमेल के लिए। तो देखिए सबसे पहले हेड कांस्टेबल के लिए 126 वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद कांस्टेबल के लिए एक सौ सड़सठ वैकेंसी आपको देखने को मिलती है। अब देखिए हेड कांस्टेबल में अप्लाई करने के लिए आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए विथ पीसीएम से, अर्थात फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स आपके ट्वेल्थ में होना कंपलसरी है। उसके बाद अगर आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपल सा अगर आप टेंथ पास हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसके क्वालिफिकेशन के बारे में बता दिया। चलिए अब हम बात करते हैं इसके एज लिमिट के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, एचसीएम अर्थात हेड कांस्टेबल के लिए एज लिमिट 18 से 25 ईयर रहेगा। उसके बाद कांस्टेबल के लिए एज लिमिट 18 से 23 ईयर के बीच रहेगा। यहाँ पर हम डेट ऑफ बर्थ के बारे में बात कर लेते हैं, एक रेंज के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आप एचसीएम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका जनरल एज लिमिट जो होना चाहिए वो एक बारह उन्नीस सौ सत्तानवे से तीस ग्यारह दो हज़ार चार के बीच होना चाहिए। उसके बाद अगर आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका एज लिमिट जो होना चाहिए वो एक बारह उन्नीस सौ निन्यानवे से तीस ग्यारह दो हज़ार चार के बीच होना चाहिए। उसके बाद देखें फ्रेंड्स, सैलरी की हम बात करते हैं तो जनरल कांस्टेबल लेवल की बात करें तो सैलरी इसमें थर्टी फाइव थाउजेंड प्लस ही आपको मिल जाती है। हालांकि पे लेवल इसका कम है, अर्थात 25,000 तक इसका पे लेवल है। बाकी सब डीए वगैरह सब कुछ जितने भी अलाउंस इसमें मिलते हैं तो सब कुछ मिलाकर 35,000 प्लस ही सैलरी आपको इसमें देखने को मिलेगी। और हेड कांस्टेबल की बात करें तो इसमें इससे ज़्यादा सैलरी मिलेगी, क्योंकि हेड कांस्टेबल है तो कांस्टेबल से थोड़ा सा अपर लेवल का है तो इसलिए उसमें सैलरी थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाती है। तो यहाँ पर ये इसका पेमेंट का स्केल रहा। उसके बाद यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी मिलता है। तो चलिए उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो फ्रेंड्स ऑफिशियली इसका इंपॉर्टेंट डेट्स भी आ चुका है। जो भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ बिल्कुल ऑफिशियल बता रहा हूँ, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको कोई भी फेक न्यूज़ नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले देखिए अप्लाई जो इसका स्टार्ट होगा वो 1 नवंबर 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद लास्ट डेट इसका जो रहेगा वो 30 नवंबर 2022 तक रहेगा। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स 1 नवंबर 2022 तक कहा है, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में अगर पब्लिश हो जाता है तो 1 नवंबर 2022 से 100% इसका अप्लाई स्टार्ट हो जाएगा और होगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी अप्लाई का डेट मेंशन किया हुआ है। तो यहाँ पर आप ये श्योर रहिए 1 नवंबर से एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद इसके एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। बाकी SC ST and female candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगा। उसके बाद यहाँ पर देखें फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले इसमें फिजिकल होगा। यहाँ पर आप लोग ये ध्यान देंगे, सबसे पहले इसमें फिजिकल होगा, उसके बाद इसमें रिटन एग्जाम होगा, देन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो देखिए फ्रेंड्स फिजिकल में बात करते हैं, फिजिकल में क्या क्या होगा। तो फिजिकल में पीईटी एंड पीएसटी होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं पीएसटी का। यहाँ पर ये पीएसटी है फ्रेंड्स। पीएसटी का मतलब आप लोग ये समझ जाइए ओनली मेजरमेंट होता है, अर्थात आपके हाइट वेट चेस्ट की मेजरमेंट होती है। और पीईटी अर्थात एलिजिबिलिटी का मतलब होता है कि वहां पर आपसे एक्टिविटी कराई जाती है, रनिंग कराई जाती है। तो पीईटी जहां पर होगा वहां पर रनिंग होगा, पीएसटी होगा तो ओनली मेजरमेंट होगा। तो इसमें पीएसटी एंड पीईटी दोनों है। तो देखिए पीएसटी में सबसे पहले आपकी हाइट जो होनी चाहिए वो 170 सेंटीमीटर होना चाहिए और चेस्ट आपका 80 से 85 सेंटीमीटर के बीच होना चाहिए जनरल के लिए। उसके बाद एसटी के लिए यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन मिलता है, केवल एसटी वालों के लिए ही यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलेगा। उसके बाद फीमेल की बात करें तो फीमेल का हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए। उसके बाद एससी फीमेल की हाइट 150 सेंटीमीटर होना चाहिए। तो यहाँ पर ये इसका हाइट रहा। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं पीईटी की, अर्थात फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में। तो देखिए सबसे पहले पीईटी पीएसटी होगा, अर्थात यही होगा आपकी रनिंग होगी। तो मेल के लिए यहाँ पर देखिए रेस जो आपका होगा वो 1600 मीटर का होगा, साढ़े सात मिनट का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद लॉन्ग जंप जो होगा वो 11 फीट का होगा, हाई जंप साढ़े तीन फीट का होगा। तो ये मेल के लिए हो गया। उसके बाद यहाँ पर फीमेल की बात करें तो फीमेल का रेस यहाँ पर 800 मीटर का होगा, चार मिनट पैंतालीस सेकंड का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद लॉन्ग जंप 9 फीट का होगा, हाई जंप तीन फीट का होगा। तो यहाँ पर हमने आपको पीईटी भी बता दी, अर्थात सबसे पहले स्टेज में आपका ये होगा, उसके बाद हाइट वेट चेस्ट की माप होगी। तो ये आपका फर्स्ट स्टेज हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं इसके सिलेबस के बारे में। अर्थात जब आपका फर्स्ट स्टेज कंप्लीट हो जाएगा then आपको रिटन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा, आपका एडमिट कार्ड रिलीज किया जाएगा। तो रिटन एग्जाम में देखिए आपके टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। रिटन एग्जाम सेम होता है मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए। तो रिटन एग्जाम में टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। हालांकि मेरिट अलग अलग बनेगी मेल एंड फीमेल के लिए, किंतु ये सेम रहेगा। फीमेल की मेरिट इससे कम जा सकती है मेल से, तो ये पैटर्न तो सेम रहेगा दोनों के लिए। तो यहाँ पर देखिए जनरल इंग्लिश के टोटल पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, उसके बाद हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन आते हैं, उसके बाद यहाँ पर देखिए मैथमेटिक्स के तीस क्वेश्चन आते हैं, उसके बाद यहाँ पर रीजनिंग के बीस क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं, हंड्रेड मार्क के होते हैं, टोटल दो घंटे का टाइम दिया जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये इसका एग्जाम पैटर्न रहा। इसमें आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर लीजिएगा कि हमारा कौन सा सब्जेक्ट बेहतर है, तो उस पर आप फोकस कीजिएगा। तो ये इसका एग्जाम पैटर्न रहा, हमने आपको सारा डिटेल्स बता दिया। बाकी फ्रेंड्स कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछेगा, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम पर आपका जो भी डाउट आता है वहां पर आप डिस्कस कर सकते हैं। Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर सभी स्टडी मटेरियल्स मिलते रहते हैं, जो भी लेटेस्ट अपडेट आता है मैं आप लोगों को सेंड करता रहता हूं। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।